हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो चलिए आज बनाते हैं कच्छे केले की सबजी बहुत टेस्टी सबजी बनके तयार होगी और बिल्कुल असान तरीके से से मैं बनाऊंगी तो पूरा वीडियो देखेगा और वीडि इसको हमने अलकी धरदरा से हैं मैंने पीषत लिया है और इसको निकाल bamboo s Marie आज quickly पीस केस का पाउडर बना सकते हैं तो यहां पे मैंने अचार वाला मसाला लिया है तीन चम्मसे लिये हैं और इसी के साथ में हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर आधा चम्मसे और लाल मेर्ज डाल देंगे एक छोटी चमल से या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से और थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से एक बार मिक्स करतेंगे मिक्सी के जान में गुमा लेते हैं तो देखें यहां पर यह मिक्स हो गया है इसको भी अभी साइड मेर रख देते हैं अब यहां पर मैंने ले लि आगे पिछे वाला इससा कट करके निकाल देंगे और ऐसे जीरा लगा देंगे ना तो यह राम से इसका छिलका निकल जाता है इस तरीके से हम सारे केलो को छिलके तयार कर लेते हैं तो इसके छिलके की ना बहुत अच्छी चटनी बनके तयार होती है अगर आपको इसकी रे दो हिस्सों में इसको कट कर लिया है कि केले बहुत छोटे-छोटे से हैं इसलिए दो पीस में कट किया है आप इसे पतला-पतला तीन पीस में भी काट सकते हैं तो अब सबसे पहले इसमें हम नमक डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देंगे और साथ यह अचयार वाले मसाला है फोड़ा है इसमें और यह दो तीज hypothesis जिसमें पेशन के डाल देंगे तो यहां पर मैं इसमे दो चमच बेशन के डालूँ गी और थोड़ा समय ने यहां पर अत्रक सबसे अच्छे से मिलाना है बढ़िया से मसालों को know के साथ्ञ अच्छे से कोड कर देंगे तो इस तरीके कर लेंगे उसके बाद जितने की अराम से केले इसमें आ जाए हम ढाल देंगे और इसे अच्छे से फ्राइ कर लेते हैं उलट-पलटके बढ़िया से हम केलो को पका लेंगे बढ़िया अच्छा golden कलराने तक हमने इसे फ्राइ कर लेना है बहुत टेस्टी सबजीवन के तयार ह कर तो में पर्तन होती है आप उस तरीक late सी करने तो हैं को बहुत पसंद आईगी तो यहां पर चुल साई केले डाय कर ली कर ली 2 मि 프로 आप एक डिया है तो यहां तो थोड़ा सी कोण देल तो क्या स्धेए लेख कर ली है的 साइट कर लेते हैं तो बाकी जो बचावा तेल है उसमें मैंने डाल दी है तीन सूखी लाल मिर्च और इसी के साथ इसमें डाल देंगे थोड़ी सी राई के दाने जीरा डाल देंगे और इसको धोड़ा सजय से ही पक जाता है इसमें हम डाल देते हैं थोड़ी सी हींग और अ थोड़ी दिर के लिए मैंने इसे धक के पका लिया है तो अब इसे अच्छे से एक बार चला लेंगे और अब इसमें हम इस मसाला डाल देंगे जो हमने मसाला पीस के रखा हूए ना पेस्ट बना के रखा है ये मसाला इसमें डाल दिया है अच्छे से सारी चीजे को हमने मिक् थोड़ा से कस्मिरी लाल मिर्च भी डाल दी है अच्छा कलर आएगा इसे तीखा नहीं होगा सिर्फ कलर पढ़िया आएगा अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद अब मीडियम टू लो फ्लेम पे हमने मसालों को अच्छे से भून लेना है तो इ इसमें डाल देते हैं पानी तो यहां पर मैं इसमें गरम पानी ही डाल रही बिल्कुल उबलावा पानी है तो इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं गरम पानी ही आप इसमें डाल लिए ग्रेवी के लिए और अभी देखिए ग्रेवी बहुत ज़दा पतली लग रही है पानी अकेले वाले जो हमने पकोड़े बना के रखे हैं वो इसमें डाल दिये हैं अब इसको ढख के हम फिर से 5-7 मिनट के लिए मेडियम आज पर अच्छे से पकने देंगे थोड़ा सा बारी कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे चाहें तो थोड़ा सा उपर से कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं तो लीजे यहां पर बहुत ही डेस्टी सी कच्छे केले की सबची बनके तयार हो गई है अब आप इसे जाने तो गर्मा गरम चावल के साथ पराठा रोटी क किसी के साथ भी सर्फ कीज़ेगा तो यह सभी को बहुत पसंद आएगी तो फ्रेंट्स जरूर से ट्राइ कीज़ेगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीस वीडियो को लाइक जरूर से कीज़ेगा चैनल पर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल म महत धन्यवाद